क्या रहा त्रिलर का रिस्पॉंस राध का क्यों बचा रही है प्रितिक को सेफ किस बात का पता लगाना चाहते हैं नमस्कार दर्शिकों मैं सनुनी वर्मा करती हूँ आप सभी का स्वागत बॉलिवरांग स्टूडियोस पर विडियो शुरू करने से पहले अगर आप भी बॉलिवुड की दुनिया से जुनना चाहते हैं और काम करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन माउप्स में दिये जॉब लिंक पर जरूर जाएं और इस उपरचिनिटी का भरपूर फायदा उचाएं तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं कैसी ही फिल्म के बारे में जिस फिल्म का ट्रेलर अभी ही आज ही थोड़ी देर पहले रिलीस किया गया फिल्म के ट्रेलर को जबरदस्ट लाइक्स मिल रहे है और ओडियंस काफी जादा पसंद कर रही है ट्रेलर को भी हम बात कर रहे हैं फिल्म विक्रम वेधा की, विक्रम वेधा में हमें नजर आने वाले हैं रिदिक रोशन वेधा के रूप में और सैफ अली खान विक्रम के रूप में ये एक लोप्रिय साउथ फिल्म का रीमेक होने वाली है साउथ फिल्म में हमें विक्रम के रूप में नजर आये थे विजे सेथु पती वही वेधा के रूप में नजर आये थे माधवन आपको बता दें इस फिल्म के हिंदी रीमेक के लिए पहले कंसिडर किया जा रहा था शारुख खान और मधवन को लेकिन उसके बाद कास्टिंग चेंज हुई और सैफ अली खान और आमिर खान को साइन कर लिया गया हाला कि इसके बाद भी कास्टिंग में बतलाव आए और फाइनली वेधा का कैरेक्टर मिला रिऩिक रोशन को रिदिक रोशन फिल्म में वेधा के चारेक्टर में एक विल्लिन का रोल प्ले करते नजर आएंगे आपको बता दें, रितिक रोशन और सैफ अली खान काफी लंबे समय के बाद साथ नजर आने वाले हैं ये फिल्म बेस्ट होगी लोगप्रिय कथा विक्रम बेताल के उपर उसी से रिलेटेड ये फिल्म बेस्ट होगी और फिल्म में हमें दिखाया जाएगा कि पुलिस का किरदार है सैफ अली खान यानी विक्रम का वहीं एक मर्डरर या फिर एक menorर का किरदार है वेधा यानी की रितिक रोशन का इस फिल्म में रितिक रोशन खुदको सरेडर कर देंगे विक्रम यानी सैफ के सामने और उसके बाल वो बस इतना कहेंगे कि मैं आपको तीन कहानिया सुनाऊगा जिस प्रकार विक्रम बेताल में विक्रम को बेताल कहानिया सुनाता है वैसे ही इस फिल्म में विक्रम को वेधा कहानिया सुनाएगा आपको बता दें फिल्म में रादिका आपते नजर आएंगी विक्रम यानि सैफ की पतनी के रूप में और वो अग सर सैफ अली खान को यानि की विक्रम को ये कहती नजर आएंगी कि वेधा को मत पकड़ो वेधा को बचाने की कोशिश करेंगी जिसके लिए विक्रम उन्हें मना करेंगे आपको ये भी बता देते हैं कि ये फिल्म विक्रम और बेताल की स्टोरी से काफी इंस्पायर है फिल्म के साथ वर्जन ने काफी सारे रिकॉर्ट सोड़े थे और ये फिल्म भी हमें कई रिकॉर्ट सोड़ दिन हज़र आएगी फिल्म थियेटर्स में रिलीज होगी 30 से प्टेंबर को आशा करती है, फिल्म सूपर हिट हो आपको क्या लगता है फिल्म के बारे में कॉमेंट सेक्शन में बताएं आज की वीडियो में बस इतना ही मैं लेती हूँ आप सबसे विदा फिर मिलेंगे यहीं इसी चानल पर हमारे वीडियो को लाइक करें शेयर करीज चानल को सबस्क्राइब करना बिलको ना भूलें